हेलो बच्चों आज हमारा एपी का थर्डे लेक्चर है तो जो हमारा प्रीविएस लेक्चर रहा था उसमें हम नुमेरिकर प्रोग्रम पे हम दो काम कर रहे थे आज भी नुमेरिकर प्रोग्रम ही रहेगी हमारी तो आज की वीडियो को हमें स्टार्ट करते हैं तो यहां पर हम देख रहे होंगे आप लोग देख रहे होंगे कि पहला पॉजिशन दे रखा है कह रहा है find the first term of an AP whose 11th term is 38 and the 16th term is 73 तो अगर हम देखें तो हमसे कह रहा है कि जो 31st term को हमको यहां पर निकालना है ठीक AP का और जहां पर 11th term है उस AP का वह 38 दे रखा है और जो 16th term है वह 73 दे रखा है तो बच्चों जैसे कि यहां पर 11th term की बात बोल रहा है तो हम 11th term को कैसे दिनोट करेंगे हमने कल बताया था कि हमसे बोल रहा है कि 11th term जो है वह 38 है तो हम लिखेंगे कि A11 is equal to 38 और बेटा अगर हम इसको और सभी से लिखें तो A11 को हम क्या लिख सकते हैं general term में A plus 10D is equal to 38 तो हम इसको number 1 दे देंगे question पर फिर हमसे कह रहा था कि 11th term तो 38 है और जो 16th term है वह 73 है तो हम क्या करेंगे यहां पर A16 लिखा कितना दे रखा वेटा 73 तो हमने 73 लिख लिया फिर हम इसको क्या लिख सकते हैं general term में 16th term को A plus 15D की जो value है वो कितनी होगी हमारे पास 73 और यह हमारे पास बन गया second equation तो यहां पर हम देख रहे हैं कि हमारे पास दो linear equation बनी है तो इन दो linear equation को हमको solve करना है तो अभी आने वाली classes में हम लोग linear equation पढ़ेंगे तो वहां पर हम इन equations को solve करना सीखेंगे बट यहां पर उसका थोड़ा सा concept बता देते हैं कि linear equation कैसे solve होती है तो यहां पर हम देख रहे हैं कि दो equation हमारे पास आ गई है एक equation है a plus 10 d is equals to 38 और second equation है a plus 15 d is equals to 73 ठीक तो यहां पर जो हम दो unknown है a d यहां पर unknown है और यहां पर भी a d unknown है ठीक हमको a और d की value निकालनी है तो जब हमको a d की value निकालने है था हमको यहां इसको solve करना पड़ेगा तो हम method लगा रहे है elimination to elimination method हम पोए समझ्म में आ रहा है कि बहुकि कि सी ना किसी चीज को हम क्या करेंगे eliminate करेंगे तो या तो हम A को eliminate करेंगे या तो हम B को eliminate करेंगे बट हम equation 1 और 2 में देख रहे हैं कि जो A है दोनों ही equation में उसका जो coefficient है वो क्या है? Equal है तो हम उसको क्या कर देंगे? Eliminate कर देंगे तो कुछ चीज़े ध्यान रखिएगा कि अगर हम जिसको eliminate कर रहे हैं अगर उन दोनों का sign जो coefficient का sign है वो अगर positive है तो हम क्या करेंगे? दोनों equation को subtract कर देंगे ठीक? अगर दोनों का opposite sign है जिसको हम eliminate करने जा रहे हैं अगर उसके coefficient का different sign है तो हम क्या कर देंगे? एड कर दिंगे बट एक condition यह है कि जिसको हम eliminate कर रहे हैं उसका coefficient equal होना चाहिए ठीक तो जैसे हम यहाँ पर देख रहे हैं कि A का coefficient फर्स्ट equation में 1 है और सेकेंड एक का coefficient जो है वो 1 है दोनों का ही coefficient सेम है तो हम और देख रहे हैं कि दोनों के ही sign प्लस है तो भाई जब दोनों के ही sign प्लस हैं तो हम equation को क्या करेंगे subtract तो हम यहां लिख देते हैं equation 1 minus equation 2 तो हम ऐसा करने पर हमको क्या मिलेगा A plus 10D is equals to 38 A plus 15D is equals to 73 हमने क्या किया subtract किया तो बट देख जब subtract कर रहे हैं तो अगर यहां पर प्लस है इसके आगे plus का sign है तो यहां minus लग जाएगा यहां पर plus है तो यहां इसके नीचे minus लग जाएगा और यहां पर plus है तो यहां पर minus अब हमने देखा भाई यह A plus का है अब इस A के लिए इसके नीचे वाला जो sign है वो work करेगा तो मतलब यह वाले A का जो sign है वो negative है तो A positive A negative cancel हो गया यहाँ पर 10 D plus का है और 15 D minus का है तो यहाँ पर हमारे पास बचेगा minus 5 D और यहाँ पर 73 में से 38 अगर हमारे पास से गया तो हमारे पास कितना बचेगा minus का 30 5 minus और minus cancel हो गए हमारे तो हमारे पास जो d की value आएगी वो कितनी आ जाएगी यहाँ पर 7 ठीक तो हमारी d की value आ गई 7 अगर हम इस d की value 7 को first year second equation में put कर दें put d is equals to 7 in equation 1 तो हमारे पास कितना आ जाएगा a की value तो a हमारे पास आ जाएगा बेटा यह हो जाएगा 10 5 जा हो गया कितना 10 7 जा हो गया 70 और उधर जाके कितना हो गया minus 70 ठीक तो minus 70 जब हम उधर करतेंगे तो हमारे पास जो difference आएगा वो कितने का आ जाएगा जो difference आएगा वो कितने का आएगा यहां पर हो जाएगा 38 minus 70 means a बराबर हमको मिल जाएगा इतना 32 वो भी minus sign के साथ ठीक तो minus का 32 जो है वो a की value है और हमसे question में बोला था 31st term निकालो तो therefore 31st term को हम क्या लिखेंगे a 31 और इसका general term क्या लिख सकते है a plus 30 d तो a की value बेटा हमारे पास कितनी आ गई अभी minus 32 एक फिर प्लस 30 इंटू 7 तो यह minus 32 और प्लस 210 यह हमारे पास बचा अगर हम 210 में से 32 को घटा दी तो हमारे पास कितना बचेगा बचेगा 178 एक कोई दिक्कत ठीक तो अब हम चलते हैं अपने next question की तरफ यह रहा हमारा next question तो next question हमसे क्या कह रहा है एंड एपी consist of 50 terms of which third term is 12 and the last term is 106 मतलब 106 में 106 find the 29th term कह रहा है कि हमारे पास एक एपी ठीक consist of 50 terms उसमें total 50 terms है मतलब जो last term है वो कितना है ए 50 ठीक of which 13 term is 12 means बेटा हमसे कह रहा है कि जो इस एपी का जो third term है मतलब एथरी वो कितना दे रखा है 12 तो भाई इसको journal form में क्या लिख सकते हैं a plus 2d बराबर 12 यह हमारी होगे फर्स्ट एक्वेशन और कह रहा है and the last term is 106 अब हमसे कह रहा है starting में कि एक एपी है and ap consist एक एपी है जो की contain करती है या consist करती है 50 terms मतलब उसमें पचास term से जादा नहीं है तो भाई उसमें जो last term होगा वो पचास वह term होगा ठीक और हमसे यहां पे कह रहा है the last term is 106 मतलब कहने का मतलब हुआ कि जो 50 जो 50 term है वो 106 है तो जब हम इसको solve करेंगे तो 50 term को जब हम journal form में लिखेंगे तो a plus 49 d लिखेंगे इसकी value हो गई 106 second equation हो गई अगर आप यहां पे देखें तो फिर से elimination method लगेगा फिर से वही है कि यहां पे a का जो coefficient है सेम है सेम साइन है तो क्या कर देंगे equation 1 में से हम equation 2 को subtract कर देंगे ठेक तो यह हो जाएगा a plus 2 d is equals to 12 a plus 49 d is equals to 106 तो भाई यह plus तो minus minus यहां पे plus है तो यहां पे भी minus यहां पे भी plus है तो minus तो बेटा यह a से a हमारा cancel हो गया यहां बचा minus 47 d is equals to यहां पे 106 में से अगर 12 हो गया तो हमाई पस कितना बचरेगा बताई यह minus का 94 तो बेटा minus से यह minus cancel हो गया तो d की value हमारे पास आ गई 2 ठीक तो अब हम से कहा रहा है कि हमको find out करना है 29 तो 29 का मतलब हुआ बेटा कि हमको a 29 की value find out करनी है अगर हम इसको journal format में लिखें हैं तो a plus 28 d होगा की नहीं होगा तो भई एक हमारे पास कितनी है a की value हमारे पास कितनी है अचा हमने a की value तो निकाल लिया था यहां पर a नहीं निकाला न अगर हम क्या कर दें put कर दें d is equals to 2 in equation 1 तो हमको a मिल जाएगा तो a हमारा कितना हो जाएगा यहां पर a जो हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा 8 अब हम 29 निकाल सकते हैं तो a की value हो गई 8 plus 28 d की value आ गई 2 तो बेटा जब हम इसको solve करेंगे तो 8 plus 28 into 2 कितना हो जाएगा 56 और add-on कर देंगे तो 64 मतलब जो 29 नाइंथ टाम है वो कितना है हमारे पास 64 कोई दिक्कत यहां तक तो अब हम चलते हैं अपने next question की तरह तो यह रहा हमारा बेटा next question यह कह रहा है if the third and the ninth term कह रहा है कि भाई जो third और ninth term है किसका ap का are four and minus eight मतलब जो third term है वो four है and जो ninth term है वो minus eight है respectively respectively मतलब जैसे third and ninth बोला तो उसके बाद जो number भी दे रखा है four and minus eight वो भी उसी term के value को denote कर रहा है तो भाई हमसे बोला गया कि third term means a3 की जो value है वो दे रखी है four तो a3 का जो journal term होगा journal format होगा वो हो जाएगा a plus two d मतलब a plus two d की value हो गई four तो यह होगा हमारी question number one फिर हमसे बोल रहा है कि जो ninth term है वो है minus eight इसका मतलब हुआ कि a plus eight d की value हो गई minus eight यह हो गया equation number two तो बेटा देखो यहां पर फिर से elimination method लग रहा है तो अब हम यहां पर क्या करेंगे equation one में से equation two को घटा दें तो यह हमारा eliminate हो जाएगा तो यह हो जाएगा a plus two d is equals to four a plus eight d is equals to minus eight फिर हमारी सब्ट्राक करने है तो जहां जहां प्लस है तो वहां पर आ जाएगा बेटा माइनस का six d और यह हो जाएगा 12 जब हम इसको solve करेंगे तो हम यह पास d की value जो आएगी वह आएगी minus two ठीक अब हमको a निकालने फिर उसके बाद हमसे जो भी term बोलेगा हम उसको निकालने की कोसिस करेंगे तो देखिए हम यहाँ पे निकाल लेते हैं a की value तो हम क्या करेंगे put d बराबर minus two in equation number one तो a की जो value है हमारे पास वह आजाएगी 8 कितनी आ जाएगी 8 ठीक a की value 8 आ गई बट हमसे कह रहा है which term of this a p is zero कह रहा है which term मैंने जब आप से कल बोला था कि बेटा जब which term बोल दे तो समझ जाओ a n की बात कर रहा है तो which term बोला ना तो अब which term जैसे ही बोला तो आपने माना कि वही which term मतलब a n is zero is का मतलब मैंने बताया था कि equal to होता है maths के term में तो which term of this a p is zero मतलब which term means a n is equals to zero तो वह बोल रहा है कि a n कब हमारा zero होगा तो हमको इसको solve करके बताना है तो अब हम a n के लिए क्या करेंगे a n का formula हमारे पास होता है a plus bracket में n minus 1d हमने रखा और किसके बराबर है जीरो के अब हमारे पास a की भी value है और d की भी value है तो हमको n नहीं पता है अगर हमको n पता चल जाएगा था हमको वो term पता चल जाएगा जब जो वो term है वो zero हो जाएगा तो हम a की value रख देते हैं यहां पे eight n हमको पता नहीं है और जो d है वो है हमारा minus two is equals to zero अब बेटा अगर हम इसको solve करें तो यह हो जाएगा eight minus two and plus two is equals to zero अगर अब हम इसको solve करें तो जो हमारे जो क्या कहते है variable होता है वो एक तरफ होना चाहिए और constant एक तरफ अच्छा जो variable हो वो हमेशा positive हो कुछ इस तरीके से हम रखते हैं तो हम यहां हो जाता है two n is equals to ten हो जाएगा तो जो हमारी एन की value आएगी वो आए जाएगी five मतलब कहने का मतलब है कि जो fifth term है वो उसकी value जो होगी वो कितनी होगी zero एक तो कोई दिक्कत यहां तक अब हम चलते हैं अपने next question की तरफ तो यह रहा बेटा हमारा next question इस question में हमसे बोल रहा है कि the seventh term of n a p exceeds its tenth term by seven find the common difference and also find a p तो अब हमसे कह रहा है कि एक a p है जिसका 17th term है एक a p है जिसका 17th term तो बेटा हमारा सबसे पहला काम क्या होगा कि हमसे कह रहा है 17th term बोल रहा है ना तो हम लिख लेंगे कि जो a p है उसका 17th term is sorry the 17th term of an a p exceeds its tenth term by seven कह रहा है कि जो हमारा 17th term है 17th term of an a p जो हमारी a p का 17th term है exceed मतलब जादा होना किस से its tenth term by seven वो कह रहा है कि जो a p है उसका 17th term जो है वो 10th term से seven जादा है means a 17 is equals to a 10 plus seven तो बेटा a 17 को हम क्या लिख सकते हैं a plus 16d और a 10 को हम क्या लिख सकते हैं a plus nine d plus seven तो हम देख रहें यहां पे भी a और यह a cancel हो जाएगा nine d जब 16d की तरफ जाएगा तो यह हो जाएगा seven d is equals to seven means यहां से हमारी जो d की value आ गई बेटा वो कितनी आ गई one ठीक तो हमसे बोला क्या निकालने को common difference ठीक तो अब हमने यहां पे common difference निकाल लिया ठीक और बेटा हमसे यहां पे यह भी कह रहा है कि क्या निकालना है हमको also find its a p तो बेटा यहां पे हम a p directly नहीं find out कर सकते हैं क्योंकि यहां पे हम a की value को ही नहीं find कर पाएंगे तो हम यहां पे ap भी find out नहीं कर पाएंगे थोड़ा सा correction है इसको cut कर दीजे बाकी difference तक का question ठीक है ठीक तो अब हम चलते हैं अपने next question की तरफ तो यह रहा पेटा हमारा next question यह question कह रहा है which term of the ap एक हमारे पास ap दे रखी है 3 15 27 39 की तो अब question को समझिए कह रहा है which term of the ap 3 15 27 39 will be 132 more than its 54th term तो बिटा which term जैसे ही which term आप सुन रहे हैं कहीं पर भी question में तो आप सीज़े लिखिए an आपने लिखा which term an ठीक of the ap कह रहा है कौन सा term तो भाई वह an हमने माल लिया कि वह term है an of the ap ap बोल रहा है तो ap हम को दे दिया है will be वह कौन सा term है जो तो will is यह सब जो भी आपको दीखेंगे वह समझेगे equal to equals to which term of the ap this will be 132 तो जो term है ठीप वह कौन सा term है जो 54th term से बरलब a 54 term से 132 जादा है हमको यह बताना है ठीक तो देखो बेटा हमको term निकालना है means n की value निकालनी है ठीक तो अब देखो हमारे पस यह पूरा equation बनके आया हमसे यह ध्यान रखिए आप question में जैसे ही बोलता है which term तो which term का मतलब हो जाता है कि an को बताना है तो हम वहाँ पे an लिख लेंगे जैसे which term आप सुनो तो आप an लिख दो अपनी copy पे ठीक फिर उसके बाद क्या है कि हमसे कहा रहा है कि एक ap दे दी गई और उस ap में वह कौन सा टर्म है जो 132 ज्यादा है अपने 54 टर्म से था हम लिखा भाई कोई एक टर्म है एन जो कि 54 टर्म से 132 ज्यादा है तो अब हम an का formula open कर देंगे तो यह हो जाएगा a plus n minus 1 d is equals to a plus 53 d plus 132 तो बिटा अगर हम देखें तो यहाँ से d और d sorry a और a cancel हो गया तो हमारे पास बचा n minus 1 into d बराबर 53 d plus 132 अच्छा अब हम एक चीजा आप यह जानिए कि अगर हमारे पास एक equation है और दो unknown है तो कभी भी हम लोग उस equation को solve नहीं कर पाएंगे मीन कि हम उसकी value नहीं निकाल पाएंगे तो यहाँ पर कुछ हम को ऐसे दिख रहा है कि एक equation है जिसमें nba और db है तो भाई किसी term और difference निकाल सकती है यह मैंने कल के lecture में भी आपको बताया था तो हमारे पास जो ap है उसमें जो first term है वह एक इतना है और अगर हम वहाँ से difference की बात करें तो difference है 12 का ठीक तो यहाँ पर हम क्या करेंगे dq value रख दें यह हो जाएगा n-1 into यह हो गया बेटा 12 is equals to 53 into 12 plus 132 तो बेटा देखो n-1 into 12 अगर हम 53 into 12 करेंगे तो क्या आएगा तो देखो फुरी इस calculation अगर आप समझो यहाँ पे तो यह दे रखा है 53 तो 53 को हम क्या लिख सकते हैं 50 plus 3 लिख सकते हैं और अग हम इसको 12 से multiply कर दें तो देखो बच्चो 5 की table को अगर sorry 12 की table को अगर 5 times पढ़े तो 60 आता है और एक यह 0 600 हो गया बच्चे और 3 12 होता है 36 अगर हम add on कर दें तो 36 हो गया हमारा क्या total product मतलब यहाँ पर जो आएगी वह value आएगी 36 plus 132 अगर हम इसको जोड़ें तो आ जाएगा 866 n-1 इसकी value आ गई तो अब हम यहाँ से क्या करेंगे n-1 बराबर हमारा क्या जाएगा 668 divided by 12 अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो n-1 की जो value आएगी वह कितनी आ जाएगी बताएगी एक बार बेटा ज़रा calculation चेक करिए error आई है यहाँ पर 132 था तो यह हो जाएगा बच्चे 768 और यहाँ पर भी आ जाएगा हमारा 768 divided by 12 तो जब इसको डिवाइड करेंगे तो यह हो जाएगा 6 times में 72 हो गया और 4 times में 48 यह हो गया 64 अब n की value चाहिए तो n की value कितनी आ गई 65 हमसे पूर रहा था ना कि कौन सा टर्म तो हमारा जो answer होगा उसमें हम लिखेंगे की जो 65th वाला term है 65th term is 132 more than its 54th term ठीक तो कोई दिक्कत ठीक तो अब हम चलते हैं अपने आखरी question की तरफ तो यह रहा हमारे lecture का आखरी question तो यह question हमसे कह रहा है कि determine the AP हमको AP बता लगानी है determine मतलब AP को पता लगाओ या AP निकाल की बतानी है determine the AP whose third term is 16 and the seventh term is and the seventh term exceed the fifth term by 12 तो देखो बच्चे हमको AP पता लगानी है जब भी हमसे कह दे कि determine AP करो या find AP करो तो समझ जाओ कि आपको केवल और केवल पहले तीन term निकालने है मतलब first term A या A1 जिसे बोल सकते हो A2 निकालना है और A3 तो यहाँ पर देखो बिटा हमको पहले ही बोला कि जो third term है मतलब A3 जो है वो कितना दे रखा है 16 तो हम इसको journal term में क्या लिख रहेंगे A plus 2D is equals to 16 number one equation बना के हमने इसको छोड़ दिया फिर second time में कह रहा है जो seventh term है इस AP खा वो exceed the fifth term by 12 मतलब की जो seventh term है वो हमारे fifth term से exceed the fifth term by 12 ठीक तो बिटा हम यहाँ पर क्या करेंगे इसको open कर देंगे seventh term को तो A plus 6D हो जाएगा और fifth term को A plus 4D हम लिख लेंगे plus 12 तो बिटा A से A तो हमारा cancel हो गया और इसको जब हम solve करेंगे तो आएगा 2D बराबर 12 और तो D की value यहाँ से हमारे कितनी आ जाएगी बिटा 6 अगर D की value 6 आ गए और हम इसको जाके पहली equation में put कर दें put D बराबर 6 in equation 1 तो A की value हमारे पास बिटा कितनी आ जाएगी 12 जब घड़ जाएगा तो आएगी A की value कितनी 4 तो A की value आ गई हमारे पास 4 हमसे कहा कि A P को find out करो ठीक तो therefore A is equals to 4 ठीक तो A2 हमारा बिटा कितना हो जाएगा A plus D मतलब 4 plus 6 that is हमारे पास आ गया 10 और A3 तो बिटा हमको दे ही रखा था पहले से 16 therefore हम कहेंगे dear for A P is 4 10 16 और हम ऐसे ही इसको करके छोड़ देंगे ठीक तो बिटा कोई दिक्कत यहां लोगों को कोई दिक्कत हो comment करिए ठीक और अभी मैं लास्ट में WhatsApp नंबर दे दूँगा आप लोग को कोई भी दिक्कत होती है तो उस WhatsApp नंबर से contact करिए जुड़िए आकर के तो वहां पे जब आप जुड़ेंगे तो आप लोगों को मैं receipt provide करा दूँगा इस से related जो भी question कराऊंगा तो जिससे आप लोग को काफी मदद मिलेगी कि आप और भी question लगा पाएंगे और कुछ बच्चों का comment आया था कि उनको प्रिविए सारे lecture में कुछ question में दिक्कत हुई है तो उसको बेटा आप मेरे को एक बार याद दिलेगा संडे को उसको हम discuss करेंगे जो भी हमारी एरर रहेगी सेटर्डे को आप मेरे को बताओगी तो फिर मैं संडे को उसको मैं आपके लिए एक वीडियो प्रोवाइट करवा दूंगा है ठीक चलिए आज के लिए इतना ही अभी लास्ट में वाट्सेप नमबर लगा दिता हूं तो आप तो उसको मेरे से contact करेंगे ठीक जिए अपी।